हेलो दोस्तों मैं हूं तसली माराच के ब्लॉक में आप लोग का स्वागत है I hope कि सभी लोग ठीकी होंगे तो आज हम सफर करेंगे भारत के एक मसूर राज्य ओडिसा का लेकिन इस सफर में हम देखेंगे कैसे प्राचिन कलिंगा से ओडिसा बना यह ही हमारा टॉपिक भी रह सबसे पहले कलिंगा का अरह लिए भारत के उत्तर पस्चिम कोने में अपरत का प्राचिन राज्य था इसका इतिहास और यूद संश्कृती से जुड़ा हुआ है कलिंगा का महुत करेंद्ध बेवार और समझीा विवरस्ता से आता था और यूद के मैदान में इतिहास में एक महत्तपुर्ण इस्तल है यूद्ध के बारे हैं बात किया यह तो असोका का कलिंगा यूद्ध असोका जो कि मौर्या बंस के समराड थे असोका मौर्या समराड ने कलिंगा के साथ 261 BC में एक प्रसिद यूद्ध लड़ा था असोका ने आहिम से और धर्म को अपनाया तो यहां पर आता है मैन मुद्ध जो कि कलिंगा से ओरिशा हमारा टॉपिक भी यह था तो कलिंगा का नाम बदलकर और यूद्ध बनने का इतिहास फर्स्ट अपर्ल 1936 में लिखा गया इस समय ब्रिटिज भारत में आड्मिर्स्ट्र से कदम उठाई जिसमें इंडेस्ट्राइशन और इंफ्रेक्स्ट्राइल डेवलोप्मेंट सामिल है सामजिक दुरुष्ट्री से सिख्ष और स्वास्तपूर्ण सुझापूर्ण सुधारे आई हैं तो दोस्तों इस सपर में हमने देखा कैसे कलिंग एक नया अदाया सुर सुरSबस्की अभाट सामिल है